Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए आज एक बहुत अच्छी short trick आपके लिए हम लेकर के आए हैं। ओके, तो आज यहाँ पर हम एक short trick बढ़िया वाली आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। तो टॉपिक डाल लीजिए आज का short trick। आप जानना चाहेंगे कि ये किस चैप्टर की short trick है। इस चैप्टर का नाम है permutation and combination, इसको हम प्यार से पीएनसी भी बोलते हैं। ओके, तो पीएनसी की short trick मैं आपके यहाँ डिस्कस करना चाहता हूँ और इस short trick का कंसेप्ट क्या है पहले ये जान लीजिए। इस short trick का जो कंसेप्ट है पहले मैं वो आपको बता देता हूँ कि इसका कंसेप्ट क्या है। ओके, तो चलिए देखिए क्या फॉर्मूला लगता है इसमें। इसमें जो फॉर्मूला है बेसिकली वो अप्लाई होगा N C R plus N C R minus one equal to N plus one C R. तो इस फॉर्मूले को आगे लेकर के ये हम short trick जो है आपके लिए आपको अप्लाई करना यहाँ पे सिखाएंगे। अब आइए देखते हैं, पहले इस क्वेश्चन ले लेते हैं, उसके बाद आपको समझ में आएगा कि आखिर ये short trick कैसे लगानी है। तो मेरे पास एक क्वेश्चन मैं सिंपल सा ले लेता हूँ। सपोज आपके पास सवाल है यहाँ पे thirty C five plus sigma I equals to two to ten forty minus I C four equals to thirty nine, sorry equals to आपको फाइंड करना है कि क्या होगा आंसर। ओके, यहाँ पे आपको that is a question mark, आपके सामने कुछ ऑप्शंस दिए गए होंगे चार, और आपको बताना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है। इसके सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं। ओके, तो आइए देखिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं बच्चों। अब इसको आप पूरे तरीके से सॉल्व करोगे तो आपकी का, आपको काफ़ी वक्त लगेगा, आपको इसको ओपन करना पड़ेगा क्योंकि आई की वैल्यू यहाँ पर सॉल्व होकर के जा रही है दो से लेकर और फाइनल वैल्यू कहाँ तक जाएगी, टेन तक जाएगी, ठीक है ना। तो मैं इसको पूरा सॉल्व कर देता हूँ जिससे आपको एक बार फीलिंग तो आई जाए कि इसको पूरा सॉल्व करने का मेथड क्या है, फिर मैं short trick बताऊंगा। तो देखिए आई की वैल्यू टू डालेंगे तो सबसे छोटी वैल्यू कितनी बनेगी इसकी, थर्टी एट। ओके, तो मैं बता रहा हूँ कि थर्टी एट हमेशा पीछे से रखो, और जब आई की वैल्यू टेन डालोगे तो सबसे छोटी वैल्यू इसकी कितनी बनेगी, थर्टी। तो यहाँ से शुरू करो इसमें ऊपर से, क्योंकि वो आपका फ़ायदा है। तो thirty C four plus I की वैल्यू बढ़ाते जाओ आप, सॉरी टेन है तो आई की वैल्यू नाइन कर दो। नाइन में कितना बनेगा आपके पास बताइए, तो forty minus nine that is equal to thirty one और सी फोर प्लस कितना आ जाएगा थर्टी, और फाइनली ये जाएगा कितना थर्टी एट तक। Okay, thirty one C four, फिर थर्टी टू सी फोर, फिर thirty three C four, thirty five C four plus thirty six C four plus thirty seven C four and thirty eight C four. I think yes यहीं तक जाएगा because I की लोएस्ट वैल्यू टू है, तो forty minus two equal to thirty exactly. So आइए देखिए इसको ट्रिक से सॉल्व करते हैं। देखिए जो मेथड है आपका N C R plus N C R minus one, तो ये देखिए क्या बन गया आर माइनस वन और ये बन गया आर। तो क्या हो जाता है, एक ये ऊपर वाला एक से बढ़ जाता है और बड़ा वाला आर आ जाता है। तो thirty one C फाइव। अब thirty one C five, thirty one C four के साथ अगर कनेक्ट होगा तो क्या बन के आएगा? देखिए इसमें आपके पास आएगा, इसमें आपके पास आएगा थर्टी टू। ओके, इसमें आपके पास कितना आएगा? थर्टी टू, मतलब जिसके साथ आप भिड़ रहे थे उससे एक बढ़ जाता। तो ये दोनों मिलकर के क्या देंगे? थर्टी टू, फिर ये दोनों मिलकर के क्या देंगे? थर्टी थ्री, फिर ये दोनों मिलकर के क्या देंगे? थर्टी फोर, फिर ये भी दोनों मिलकर के क्या देंगे? Thirty six, thirty seven, thirty eight, और फाइनली जो है थर्टी एट जो है थर्टी एट सी फोर के साथ थर्टी एट सी फाइव। देखो यहाँ तक का कितना आएगा, लॉजिक आपको समझ में आ गया, यहाँ तक का आएगा थर्टी एट सी फाइव और प्लस थर्टी एट सी फोर, तो आंसर कितना आएगा? थर्टी नाइन सी फाइव। तो इसका आंसर कितना होगा? इसका आंसर होगा थर्टी नाइन सी फाइव। अब आपको इसकी short trick मैं बता रहा हूँ, इसकी short trick आपको कैसे करनी है। देखिए तो आपके पास देखिए सबसे पहले छोटा वाला टू माइनस करके निकालो कि हाईएस्ट कितना बनेगा। तो फोर्टी माइनस टू कितना हो गया? थर्टी एट, उसको एक बढ़ा दो तो थर्टी एट आया है छोटे वाले में, उसको एक बढ़ा दो और नीचे जो है नीचे वाले में भी एक बढ़ा दो, जिसके पास आयोटा है जो बदल रहा है उसमें भी एक बढ़ा दो, तो कितना आ जाएगा अपने पास में? फाइव। ओके, सो आंसर कितना आएगा? थर्टी नाइन सी फाइव। तो ऊपर आपको माइनस करके एक बढ़ाना है, है ना, ऊपर आपको लोएस्ट की वैल्यू रख करके एक बढ़ाना है और नीचे जो था उसमें भी आपको एक बढ़ाना है। ये इसकी ट्रिक है, या ये देख लिया करो ज़्यादा बड़ा वाला है वो आएगा। ओके, सो आंसर कितना आ गया? थर्टी नाइन सी फाइव। चलिए कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा इसका एग्जैक्ट मेथड। अगर मेरे पास कोई क्वेश्चन है forty five C seven plus sigma I equals to starting from four to fifteen and this value standing up to sixty minus I C six. आइए तो कैसे करते हैं, आई की लोएस्ट वैल्यू डाल दो भाई साहब, कितनी है? साठ में से चार गए छप्पन, फिफ्टी सिक्स, तो कितना आ जाएगा? फिफ्टी सेवन सी। हाँ देखिए कौन है, एक बढ़ा दो सेवन, तो आंसर क्या आ गया? फिफ्टी सेवन सी सेवन, ठीक है ना। यस, एक और क्वेश्चन लेता हूँ। देखिए एक और question, hundred C eight okay plus sigma I equals to five और यहाँ पर कितना है? ट्वेंटी और है यहाँ पे one twenty minus I C seven. तो लोएस्ट वैल्यू माइनस करो कितना आ जाएगा? वन ट्वेंटी में से आई की जगह फाइव माइनस करो वन हंड्रेड फिफ्टीन, उससे एक बढ़ा दो तो कितना हो गया? वन हंड्रेड सिक्सटीन, और सी सेवन प्लस वन कितना हो गया? एट, तो इसका आंसर आ गया वन हंड्रेड सिक्सटीन सी एट, ठीक है ना। तो दोस्तों ये रही हमारी permutation एंड combination की ट्रिक, आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।